Hey boys and girls, ladies and gentleman, तो कैसे हो आप सब? होप करता हूँ आप सब बढ़िया हो गए एंड अपने अपने घरों में सेफ हो गए। तो स्वागत है आपका हमारे चैनल के फिर से एक नए फ्रेश व्लॉग में। एंड आज के इस व्लॉग में हम ओनरशिप रिव्यू करने वाले हैं Honda S P one twenty five का। इस बाइक से रिलेटेड मैंने जितनी भी वीडियोस बनाई हैं उस पर आप लोगों ने काफ़ी ज़्यादा प्यार दिखाया, मतलब बहुत ही ज़्यादा सपोर्ट दिखाया है। तो सेम यहीं भी करना कि मतलब इस पर आप पूरा वीडियो देखना एंड अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। एंड इस ओनरशिप रिव्यू की सबसे खास बात यह है कि ये जो रिव्यू होने वाला है ये किसी कस्टमर का रिव्यू नहीं है, मतलब कोई जानने वाला नहीं, ये अपने एक सब्सक्राइबर भाई हैं जिन्होंने अपनी जो वीडियोस हैं वो देखी थी तब ये बाइक को परचेस किया था। एंड आज की इस वीडियो में हम आपको सारी जानकारी देने वाले हैं कि इस बाइक में क्या क्या अच्छाइयाँ मिलती हैं, क्या क्या बुराइयाँ मिलती हैं, ये सारी चीज़ें हमें वो भाई बताने वाले हैं। तो चलिए करते हैं फटाफट से वीडियो को स्टार्ट एंड आपको इस बाइक का ओनरशिप रिव्यू देते हैं। सो बॉयज़, ये है हमारी bike Honda S P one twenty five, जिसका आज मैं आपको कंप्लीट ओनरशिप रिव्यू करवाने वाला हूँ। एंड ये है हर्ष भाई, हर्ष भाई इधर आ जाइए। तो ये है हमारे हर्ष भाई जिनकी ये बाइक है और हर्ष भाई भी हमारे सब्सक्राइबर हैं, मतलब इन्होंने मुझे पर्सनली मैसेज किया था और इंस्टाग्राम पे जब इन्होंने मतलब ये बाइक परचेज़ की थी तो वीडियो देखा था तो मैसेज किया था। तो हर्ष भाई क्या हाल चाल है?
सब बढ़िया भाई, एकदम बढ़िया
बढ़िया है। और चलिए अब बात करते हैं इसको जो है इस बाइक के बारे में कि सबसे पहले सबसे कॉमन क्वेश्चन पूछना ज़रूरी है कि ये बाइक परचेज़ क्यों की थी?
जी। होंडा name is enough.
हाँ, Honda S P one twenty name is enough.
हम्म
और क्योंकि कॉम्पिटिशन में देखो तो बहुत सी बाइक्स आती हैं, जैसे राइडर वन ट्वेंटी फाइव है, पल्सर है और सुपर स्प्लेंडर है जो कि बहुत ज़्यादा सेलिंग वाली बाइक है।
बहुत हम्म
और वो सब छोड़ो, जो आजकल की जनरेशन की सबसे ज़्यादा अच्छी पसंद है वो N S one twenty five, मतलब लुक्स में, स्पोर्ट्स में, हर चीज़ में वो आ गया।
हम्म नंबर वन।
फिर भी जो है ये क्यों परचेज़ की उसके मतलब उसको हटा के?
देखिए ऑप्शंस बहुत सारे थे, रेडर थी, Pulsar N S one twenty five थी, पल्सर वन ट्वेंटी फाइव थी, साथ साथ ग्लैमर एक्सटेक भी थी,
हाँ हाँ, मतलब बहुत सारे ऑप्शन थे आपके पास, फिर भी ये होंडा एस पी क्यों?
और उसमें एक Honda S P one twenty five आती।
हाँ
देखिए ग्लैमर मैंने टेस्ट कर चुकी है, चला चुका हूँ।
हम्म
अब हीरो की जो इंजन में क्वालिटी है मुझे वो नहीं समझ में आई। रेडर वन ट्वेंटी फाइव बहुत बढ़िया बाइक है, बट अवेलेबिलिटी और टी वी एस का इंजन जो कि मेरे घर में एक नहीं प्रीफर किया गया, क्योंकि हमारे घर में होंडा से एक खास लगाव भी है, क्योंकि हर बाइक जो है या हर स्कूटी एक्टिवा वो होंडा यूज़ करी जाती है,
अच्छा, हाँ ये तो है। देखो जो बंदा जो बाइक यूज़ करता है, जैसे मैं हूँ यामा की यूज़ कर रहा हूँ, ओन कर रहा हूँ यामा, तो मुझे यामा के अलावा मतलब एक ट्रस्ट सा बन गया है कि अब लेनी है तो आगे यामा लेनी है।
इंजन रिलायबिलिटी होती है।
हाँ, रिलायबिलिटी मतलब वो अट्रैक्शन से एक बन जाता है। सेकंड थिंग, अब इसमें लेने के बाद आपको क्या क्या अच्छाइयाँ लगी? सबसे पहले अच्छाइयों की बात कर देते हैं।
देखिए अच्छा ये बात है, पहली बात तो एक आदमी बाइक लेने से पहले सबसे पहले उसका लुक्स देखता है।
हाँ
लुक्स मैटर करते हैं बाइक्स पे, खासकर बॉयज़ के लिए, क्योंकि हम लोग यूथ है और हम लोग को लुक्स बहुत ज़्यादा मैटर करते हैं। लुक वाइज अच्छा है, मतलब इसका एकदम यंगस्टर को टारगेट करता है।
हाँ, मतलब कि एल ई डी हेडलैम्प मिल जाता है, इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर वगैरह आपको बढ़िया सा मिल जाता है।
मतलब पतला सा टैंक नहीं, खासी एक बल्कि सा टैंक दिया है जिसको राइड करते वक्त फीलिंग जो है नेक्स्ट लेवल की देता है ये।
हाँ
और साथ साथ वो जो फीचर जो हम लोग चाहिए होते हैं सब मिल जाते हैं, चाहे वो फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर हो, चाहे उसके डिस्क ब्रेक्स मिल जाते हैं, या फिर नॉर्मल जो चीज़ें हैं।
हम्म हम्म मतलब जो सारी चीज़ें हैं वो आपको पसंद आई इस बाइक में। सेकंड थिंग, अब इस बाइक के कंफर्ट के बारे में बात करें तो मोस्टली कितनी चला रखी है पहले ये बताओ।
अप्रॉक्स अभी तक देखिए साढ़े पाँच सौ किलोमीटर हो चुकी है।
मतलब पहली सर्विस करवा ली इसकी?
नहीं अभी नहीं हुई है।
अभी नहीं हुई है मतलब।
एक्चुअली ये जो बाइक है मैंने बाईस मई को ली है और आज है जून उन्नीस, तो बस अभी एक महीना होने वाला है इसको नेक्स्ट थ्री डेज़ में।
अच्छा हाँ,
तो I hope कि मैं इसको छः साढ़े छः सात सौ तक दे दूँ उसे अगले तीन चार दिनों में।
तो मतलब कि एक महीने में आपका जो एक्सपीरियंस है वो कंफर्ट को लेके कैसा है? मतलब सिटी में ज़्यादा चलाई या हाईवे भी लेके जाते हो?
एक्चुअली मेरा मोस्टली जो काम रहता है वो सिटी में ही रहता है और मैं उसको हमेशा सिटी में ही ड्राइव करता हूँ।
तो मतलब सिटी कम्यूटर के हिसाब से डेली यूज़ करते हैं, तो उसके हिसाब से आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा इस बाइक का?
सिटी जी डेली के हिसाब से मतलब बढ़िया है, पिकअप विकअप जैसे चाहिए होता है आदमी एकदम वैसा ही है। एक अच्छा सा पावरफुल पिकअप चाहिए एक सौ पच्चीस सी सी के हिसाब से।
हाँ, मतलब इनिशियल
और बात आती है सिटी में तो चलाने में कंफर्टेबल है, मज़ा आती है। कॉर्नरिंग चेस्ट को इनसे निकालना निकालना हो तो फील्स गुड।
हैंडलिंग वगैरह ओके है, कंफर्ट सीट वगैरह कैसी है मतलब?
सीट तो अच्छी खासी मतलब आपको फुल सीट मिल जाती है और ट्रिपलिंग में आराम से इसमें मतलब हो जाती है।
हाँ,
और दो लोगों के लिए हाँ कभी कभी समझ सकते हो जाती है, और दो लोगों के हिसाब से बहुत है।
मतलब ट्रिपलिंग भी करते हैं। <laughs> हाँ वो तो है फिर।
कुछ भी सामान कैरी करना है तो वो भी एक अच्छा खासा हो जाता है इस पर।
ठीक है, अब दूसरी चीज़ बात करते हैं, पावर की बात आपने बता दी। अब ये बताओ इंजन का परफॉर्मेंस कैसा है? मतलब कि इसमें आपको वन ट्वेंटी फाइव सी सी का बी एस सिक्स इंजन मिलता है, ठीक है, एफ I engine है, और इसमें आपको जो है क्या मतलब कैसा पावर तो आपने बता दिया है, लेकिन ये बताओ हीटिंग का इशू क्या है?
फाइन है।
क्योंकि मैंने बहुत से लोगों को देखा है जो मेरी ही वीडियोस पे कमेंट करते हैं कि इसमें हीटिंग इशू बहुत है, तो आपको क्या फील होता है?
हीटिंग इशू एक्चुअली गर्मी के टाइम हीटिंग इशू देता है ये।
हाँ
एक्चुअली जो रीज़न है आप आगे दिखाइए, कैटालिटिक कन्वर्टर के ऊपर मतलब कोई प्लेट नहीं दी है इसको ढकने के लिए, तो जब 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 आप पैर रखते हो तो यहाँ जो हीट है वो आती है।
हाँ हाँ ये तो है, ये तो कॉस्ट कटिंग करता है यार होंडा, एक ये करता है,
अगर आपने शूज़ नहीं पहना है तो वो हीट यहाँ पे हीट करती है।
मतलब सीधे सीधे पता चलती है हीट आ रही है।
हाँ वो हीटिंग पता चलती है इस गाड़ी पे।
अच्छा, और दूसरी चीज़ यार, ये मैंने अपनी जितनी भी वीडियोस बनाई है होंडा की बाइक में, इधर आओ बताएं, ये आपने देखा होगा मेरी वीडियोस देखी, ये प्लास्टिक का पार्ट दिया है, तो मतलब इससे कोई ड्रॉबैक लगा, मतलब डर सा लगता है कि कहीं गाड़ी गिरेगी या कोई ला के ऐसे ठोक देगा तो ये टूटने उटने का डर, इससे आप क्या कहना चाहेंगे मतलब इस चीज़ पे?
देखिए होंडा की ये बात मुझे थोड़ी बुरी लगी, इसने मतलब कॉस्ट कटिंग तो गाड़ी पे करी है, मतलब देखिए हर चीज़ इंजन नहीं होता है।
हम्म
मैं जानता हूँ होंडा का इंजन रिफाइंड है, उस पर रिलायबिलिटी मिलती है हमें, लेकिन अगर आप इंजन में थोड़ी बहुत मतलब ये कटौती कर रहे हैं तो वो मतलब मुझे अच्छा नहीं लगा इस गाड़ी पे।
हाँ, ये चीज़ तो यार देखो कोई भी बंदा देखेगा ना तो डिसअपॉइंट होगा, क्योंकि ये सबसे मेन पार्ट है।
इंजन सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है इस गाड़ी का।
हाँ, और यहाँ पे अगर आप कॉस्ट कटिंग कर रहे हो इस जगह पे तो बहुत ज़्यादा दिक्कत वाली बात हो जाती है। अब बात करते हैं इसकी हेडलाइट्स वगैरह की कैसी परफॉर्मेंस सिटी में, क्योंकि एल ई डी आपको मिलता है पूरा, मतलब पूरा एल ई डी कंसोल मिलता है, तो कैसा मतलब सिस्टम है इसका, कैसी परफॉर्मेंस है, विजिबिलिटी?
जी आ, इसकी विजिबिलिटी शार्प है, कोई दिक्कत नहीं होती है। मैं रात में इसको ड्राइव करता हूँ तो ऐसी कोई दिक्कत खास नहीं आती।
हम्म
सिटी में ऑलरेडी जो लाइट्स हैं होती हैं, मैंने इसको हाईवे पे कम टेस्ट किया कि जो मेन हाईलाइट जो एल ई डी जो लाइट है उसको रात में ही पता चलता है हाईवे में कैसा क्या इसका है।
हाँ हाँ हम्म
लेकिन सिटी के हिसाब से ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होती। इसकी हाई बीम पे मज़ा आती है चलाने पे, सिटी में ऐसी कोई दिक्कत नहीं।
सिटी में ऐसी कोई दिक्कत नहीं थी। टायर के परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो यहाँ पे मुझे मतलब थोड़ा सा ये लगता है इसमें अस्सी बाई हंड्रेड सेक्शन का टायर मिलता है राइट फ्रंट में, एंड रियर में भी सेम मिलता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा स्किनी है, मतलब बहुत ज़्यादा पतले टायर हैं, तो उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे, क्या कॉन्फिडेंस आता है?
सेम टायर
मतलब क्योंकि आप एक महीने से यूज़ कर रहे हो तो आपसे बेटर तो कोई नहीं बता सकता, क्योंकि मेरे पास जो मैं तो कभी कभी चलाता हूँ तो इतना ज़्यादा मुझे एक्सपीरियंस नहीं है उस बाइक का।
देखिए एक जेन्युइन सा आपको रिव्यू दे रहा हूँ, सिटी में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, बट अगर आप इसके हाईवे पे लेके जा रहे हैं, आप इसको अस्सी नब्बे स्पीड में क्रूज़ कर रहे हैं, तो जब कोई गाड़ी बगल से सौ एक सौ दस निकलती है, थोड़ा बहुत डिसबैलेंसिंग मतलब वो फील होता है इस गाड़ी पे, हल्का फील होती हो एयर पे, और वैसे ही सौ स्पीड में चल रही है तो वो झटका लगता ही हो थोड़ा बहुत।
हाँ, मतलब हल्का फील होती है, और झटका लगता है। वो तो देखो यार कम्यूटर की है बाइक है तो सिटी के लिए को ध्यान में देखते हैं, अगर टायर मोटर डाल देंगे फिर एवरेज मर जाएगा।
कम्यूटर एवरेज नहीं आएगा।
एवरेज की बात हो रही है तो ये भी बता दो कि कितना भाई मतलब सिटी में कितना क्लेम कर देती है, क्योंकि हमने जो निकाला है हमने तो बहुत ज़्यादा निकाला है।
देखिए जितना मेरा इस पर रहा है अभी तक एक महीना हो गया है और तेल अच्छा खासा मैंने इसको दिया है, तो अभी तक मुझे अप्रॉक्स इस पर पैंसठ का माइलेज दे दिया है, इसमें साठ पैंसठ का मैं।
हम्म पैंसठ का माइलेज दे दिया है। और इसके जो मीटर है उसमें रियल टाइम माइलेज बताता है, तो वो एक्यूरेट रहता है या नहीं रहता है?
देखिए रियल टाइम माइलेज तो मैं कभी नहीं यूज़ किया हूँ आज तक, लेकिन जो इसका शो करता है क्लस्टर पे रेंज होती है या फिर जो शो करता है वो मतलब एकदम क्लोज टू एक्यूरेट है।
हम्म हाँ,
मतलब कोई अगर वो सत्तर दिखा रहा है तो मैं मान चलता हूँ कि वो पैंसठ plus hundred and ten percent है।
मतलब एक्यूरेट दो तीन का डिफरेंस आता होगा, ज़्यादा नहीं। तो सब बढ़िया चीज़ है यार। अब बात करते हैं ब्रेकिंग को लेके। फ्रंट में आपको डिस्क मिलता है, रियर में आपको जो है ड्रम मिलता है।
जी।
तो डिस्क का एक्सपीरियंस शेयर करो पहले तो इसका कि कैसा है डिस्क, मतलब।
डिस्क देखिए मैंने बहुत सारी बाइक चलाई है, एक सौ पच्चीस सीसी में रेडर हो गई, ग्लैमर हो गई और पल्सर भी हो गई, तो पल्सर और ग्लैमर से इसकी जो ब्रेकिंग है वो बढ़िया है, बट रेडर मैंने चलाई है तो रेडर से मुझे लगता है कि हाँ थोड़ा सा पीछे खा जाता है, क्योंकि अब एक्चुअली पहले क्या सीन था, यहाँ पे जो ये कैलिपर्स थे इसमें डुअल कैलिपर्स आते थे इसके डिस्क में, यहाँ पे दो तर हुआ करती थी, बट दो हज़ार बाईस मॉडल में क्या किया ये होंडा ने इसमें सिंगल कैलिपर डाल दिया निसिन की, और पहले मतलब क्या था दो कैल
हाँ, मतलब हाँ हाँ, दो तार हुआ करते थे। अच्छा हाँ, जो मेरी वाली क्या है उसमें जो है dual caliper dual piston caliper use हुए हैं, और यहाँ पे निसिन का सिंगल कैलिबर यूज हुआ है।
हाँ हाँ डुअल पिस्टन है, हाँ हाँ। तो मतलब पहले एक्चुअली क्या था, इसकी जो पहले डिस्क थी ये घिस जाती थी, इसकी कॉस्ट अप्रॉक्स से बारह साढ़े बारह सौ थी जितना मुझे पता चला था, लेकिन अब जब इसमें सिंगल एक कैलिपर सिस्टम डाला है तो इसकी जो कॉस्ट है ये चार बारह सौ आ गई।
हम्म
तो कंप्यूटर सेगमेंट की बाइक है और लोग जब चेंज कराते थे तो हज़ार बारह सौ खर्चा मतलब एक मायने रखता है किसी भी आदमी के लिए,
हाँ, किसी मतलब देखो ये बाइक इंसान इसीलिए लेता था कि खर्चा कम आए।
खर्चा कम आए, खर्चा बढ़ेगा जब बारह साढ़े बारह सौ की प्लेट आएगी तो।
हाँ, तो खर्चा ही बढ़ेगा तो बाइक लेने का मतलब क्या। और रियर का क्या परफॉर्मेंस है, मतलब ड्रम मिलता है रियर में?
एक्चुअली कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम है तो मज़ा आ जाती है चलाने में, जैसा आप चाहेंगे स्लिप पड़े तो नहीं पड़ती, आप मारेंगे।
हाँ, मतलब स्किड वगैरह नहीं करती है वो तो है यार, मैंने ब्रेकिंग टेस्ट किया है इसका, बहुत ही अच्छा ब्रेकिंग टेस्ट है।
अगर जब दोनों अप्लाई हो रहे हैं तो स्किड नहीं करेगी, वो रोक देता है।
हाँ, मतलब रोक देता है, कोई दिक्कत नहीं है। मतलब गीली सड़कों पे क्या रिस्पॉन्स है, क्योंकि मैंने गीली सड़कों पे नहीं चलाया है।
गीली सड़कों पे मैंने भी ज़्यादा नहीं चलाया सच अब, क्योंकि अभी लिया एक महीने हुआ है, कुछ अभी मानसून तो आए नहीं, अभी तो गर्मी चल रही है जून की।
हम्म हाँ, अब बारिश आएगी तो उसके बाद देखेंगे। हाँ, क्योंकि भाई देखो बाइक में तो मुझे ऐसा कोई दिक्कत नहीं लगी, जो चीज़ हैं वो मैंने पहले ही बता दी है। और अब बात करते हैं इसके सस्पेंशन के बारे में। सस्पेंशन का क्या फीडबैक है? फ्रंट में टेलीस्कोपिक है, रियर में हाइड्रोलिक सस्पेंशन आपको दिए जाते हैं।
फ्रंट का बढ़िया है, लेकिन फ्रंट मतलब मुझे सच कोई दिक्कत नहीं आती। लेकिन जब बात आती है इसके बैक सस्पेंशन, तो देखिए मेरा वेट ज़्यादा है नहीं और मैं इसको अधिकतर सिंगल राइड करता हूँ, तो मुझे लगता है कि हाँ इसको थोड़ा सॉफ्ट होनी चाहिए था मेरे हिसाब से।
हाँ, सिंगल।
लेकिन जैसे इस पर आप दो लोग बैठते हैं तो ये बहुत फील कंफर्टेबल कराता है। किसी भी
ग्राउंड क्लियरेंस के बारे में बता दीजिए कि इसका जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो कैसा परफॉर्म कर रहा है।
वन सिक्सटी है, वन सिक्सटी फाइव है, मे बी शायद वन सिक्सटी एम एम का है।
हाँ
तो एज सच मुझे अब तक रैबिक सड़कों पर कहीं लड़ा वड़ा नहीं है, और डबलिंग पे भी चली है गाड़ी, ट्रिपलिंग पे भी चली है, मैं बता रहा हूँ, तो लड़ा, ऐसा कुछ लड़ा नहीं है आज तक ये।
हाँ, तो ग्राउंड क्लियरेंस को लेके इतना कोई दिक्कत नहीं है। बिल्ड क्वालिटी एंड फिनिश कैसी लगी? मतलब मुझे कॉस्ट कटिंग लगी कहीं कहीं पे, जैसे ये देख सकते हो ये थोड़ी सी कॉस्ट कटिंग लगी, यहाँ भी ये पैनल गैप जो है कुछ ज़्यादा ही है, दूसरी तरफ भी सेम ऐसा ही है।
हम्म हम्म
तो कैसा लगा, मतलब आपको क्या लगा कि चला के कि हाँ बिल्ड पैसा आपने लगभग एक लाख पाँच हज़ार के आसपास पड़ी होगी।
हाँ एक लाख पाँच हज़ार।
हाँ एक पाँच के आसपास, तो एक लाख पाँच हज़ार देने के बाद आपको क्या लगता है कि हाँ ये बाइक सही है, बिल्ड क्वालिटी जस्टिफाई करती है?
देखिए बिल्ड क्वालिटी जो मेन है, इसने मेटल यूज़ किया है। रेड, रेडर कंपेयर कर तो रेडर पूरा प्लास्टिक देता है और उस पर गैप वैप आते हैं।
हाँ हाँ, वो तो प्लास्टिक देता है। हाँ
यहाँ पे उसका गैप आता है। मेरे घर में दो रेडर हैं और दो रेडर है मेरे घर में, तो तभी मैंने रेडर नहीं परचेज करी क्योंकि ऑलरेडी थी और कुछ नया घर में होता है ना, होंडा का सीन होता है,
अच्छा, दो रेडर भी हैं। अच्छा हाँ, मतलब वही होता है ना, एक जैसी दो बाइक लेके करेंगे क्या?
और क्या करेंगे, दो हैं ऑलरेडी, क्या करेंगे।
हाँ, और
तो ठीक है, बिल्ड क्वालिटी मुझे ठीक लगती है, मतलब ऐसा कहीं आवाज़ नहीं आती मुझे अब तक कि आवाज़ आ रही है, इसके कुछ पार्ट टकरा रहे हैं, ढीला हो गया कुछ ऐसा
मतलब अभी तो महीने भर हुआ है तो वैसे भी कोई दिक्कत नहीं होने वाली।
नहीं, अभी आनी नहीं चाहिए वैसे ही।
अब आते हैं इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पे, तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन दी जाती है। आपने स्क्रीन गार्ड भी लगा रखा है, बहुत सही। तो मतलब यहाँ पे जो फीचर्स हैं वो आपको कैसे लगते हैं? मुझे तो पर्सनली यार देखो, मेरा ओपिनियन देखो तो एक सौ पच्चीस सी सी की बाइक में देखते हो बहुत ही सही लगता है, अगर हम कंपेयर ना करें ग्लैमर एक्स से, क्योंकि उसका बहुत हाईटेक है यार।
एक्चुअली सबसे पहले इसी ने दिया था, ग्लैमर वैमर सब बाद में लेके आया, जो ग्लैमर का एक्सपल्स का यूज़ किया गया है।
हाँ वो तो है। हाँ एक्सपल्स का यूज़ किया गया है।
लेकिन जो सबसे पहले था ये होंडा ने दिया था अपने एक सौ पच्चीस सी सी में, तो ये अभी तक इसने होंडा ने इसको अपडेट नहीं किया है। मैं चाहता हूँ कम से कम इसमें एक टैकोमीटर दे देना चाहिए। बाकी इसमें जितनी चीज़ें हैं वो सब एकदम क्लोज टू एक्यूरेट है और ऐसा नहीं लगता कि बुरा या बेकार है, ये बढ़िया चीज़ है।
हम्म मतलब हाँ सारी चीज़ टैकोमीटर देना चाहिए इनको, और ट्रिप ए ट्रिप बी, मतलब उस, और दूसरी जो बाइक आती है जैसे सुपर स्प्लेंडर उठा लो तो उसमें केवल ट्रिप ए ही मिलता है और क्लॉक मिलती है, वो छोटा सा मिलता है।
हाँ हाँ हम्म हाँ हम्म अभी जो नया उसकी आई है, ये इसका अभी एवरेज शो कर रहा है एक हिसाब से सत्तर का दिखा, लेकिन सत्तर नहीं होगा, साठ पैंसठ ही हो।
यहाँ पे मतलब सारी चीज़ें आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाती हैं। हम्म हाँ, लेकिन अगर कंपेयर करेंगे रेडर से तो रेडर आपके पास है, रेडर से तो बहुत ज़्यादा पीछे है ये।
रेडर तो निन्यानवे,
मतलब यूज़फुल है, ज़रूरत के सारे फीचर मिल जाते हैं, कोई कमी नहीं लगती है कि भाई। और बाइक है यार तो बाइक की तरह रहे, ज़्यादा सही है, ज़्यादा है तो स्मार्टफोन ही लगा दो फिर आगे, है ना।
यही बात है।
आपने बता दिए, अब कौन सी बारी बात है कि अब इसमें सबसे ज़्यादा बुरा क्या लगता है? मतलब कि मुझे तो देखो कई सारी कमियां लगी, उसके बारे में मैं एक सेपरेट वीडियो बना के डालूंगा। आप अपने हिसाब से बताओ कि एक ओनर के हिसाब से आपने एक महीने इसको यूज़ कर लिया है, अब इसमें क्या क्या कमियां लगती हैं आपको?
चलिए पहली कमी से स्टार्ट करते हैं, और जो इसकी सबसे बड़ी कमी है, जो होंडा ने सबसे ज़्यादा कॉस्ट कटिंग कर दी है, वो है यहाँ पे इंजन काउल का ना देना।
हाँ अच्छा, मैं हाँ
क्योंकि एक सौ पच्चीस सी सी पल्सर हो चाहे रेडर हो, ग्लैमर को नहीं गिनूंगा, नहीं सुपर स्प्लेंडर गिनूंगा, उन सब नई गाड़ी में आ रहा है, बट इसमें इसने इंजन काउल नहीं दिया यहाँ पे, जिसकी वजह से आप इंजन देख पाया नीचे का डस्ट और मिट्टी इकट्ठा हो रही है, तो ये I think आगे चल के इंजन पे इफेक्ट डालेगी ये मिट्टी।
हाँ हाँ ये तो है, अभी तो चलो नहीं है, और डेली और डेली कोई वॉश भी नहीं करता, वो जल वहाँ पे फिर मिट्टी जम जाती है, फिर रस्टिंग आ जाती है।
डस्टिंग।
हाँ चलो एक ये कमी हो गई। दूसरी कमी के बारे में बता दूँ।
कैटालिटिक कन्वर्टर के ऊपर कोई कवर नहीं, जिससे हीटिंग इशू यहाँ पे आपको पैरों पर लगता है जब आप किसी स्लीपर्स या एक सैंडल्स के साथ राइड कर रहे हो इसे तो।
हाँ और थोड़ा सा यार यहाँ पे अधूरा अधूरा सा भी लगता है ना, कि मतलब ऐसा लगता है कि ये एसेसरीज कोई पार्ट मिसिंग है यहाँ पे।
हाँ, इसका कोई पार्ट मिसिंग है।
हाँ ये चीज़ भी लगती है काफ़ी ज़्यादा। और और क्या कमियाँ लगती हैं इसमें?
और कमी देखिए, एक इशू लोग बहुत ज़्यादा ही बोलते हैं या फिर हाइप है, मिथ है, I don't know, किसी गियर्स फंसते हैं।
हम्म हम्म हाँ यार ये अभी मेरे रिसेंटली मैंने वीडियो अपलोड की, उसमें बंदे ने बताया। तो आप बताओ इसमें इंजन हीटिंग के लिए भी बता रहा था, तो वो आपने गियर कह रहा है फंसते हैं यार, ऐसा क्या है मतलब सच में?
देखिए गियर इसके फंसते हैं, लेकिन उसका एक रीज़न है।
हाँ
जब आप इसका हाफ क्लच लेते हैं और गियर को शिफ्ट करते हैं तो इसके गियर फंसते हैं, बट आप फुल क्लच लेके गियर शिफ्ट करते हो नहीं गियर फंसते हैं इसके, फुल हाफ क्लच में फंसता है ये
हाँ अच्छा, तो मतलब ये है। हाँ ये एक ओनर ही बता सकता है कि क्यों फंसते हैं, क्योंकि वो बंदा जो है मतलब मैंने अपनी वीडियोस पे कमेंट पढ़े तो बहुत सारे बंदे ऐसे करते हैं भाई इसमें हीटिंग इशू और इंजन का जो वो जो गियर है वो बहुत ज़्यादा फंसते हैं।
गियर।
तो मैंने भी मैं अपनी बाइक में ट्राई किया, लेकिन मुझे तो ऐसा नहीं लगा, क्योंकि मैं सिटी में भी चलाता हूँ, सर्विस वगैरह भी मैं ही कराता हूँ, तो उसमें हम तो आपने ये बता दिया ये सही है। और इसके बारे में हमने बता ही दिया है, ये भी एक बहुत बड़ा कॉन्स है।
देखिए नई गाड़ी दो हज़ार बाईस के हिसाब से इसमें कुछ ना कुछ डी आर एल या फिर जो इसके टर्न सिग्नल इसको एल ई डी पे और करना चाहिए था, मतलब थोड़ा सा और इसको चेंज करना चाहिए था।
हम्म मतलब फ्रंट में डी आर एल देने चाहिए थे, क्योंकि सारी बाइक्स में आता था यार, आप वो उठा लो स्टार स्पोर्ट टी वी एस की आती है, उसमें भी आपको डी आर एल मिलता है, वो भी सेपरेट स्विच के साथ।
हाँ, और दे मोस्टली सभी दे रहे हैं मोस्टली
हाँ क्योंकि सेपरेट स्विच बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसमें डी आर एल भी नहीं मिलते। पहले मुझे लगा था ये डी आर एल्स हैं, लेकिन फिर मैंने यार अभी आपने ही बताया कि इसमें डी आर एल नहीं है, ये एल ई डी हेडलैम्प है पूरा।
डी आर एल।
तो चलो ये भी एक जो है होंडा शायद देखे वीडियो तो समझ में आ जाएगा। तो अब हम कंक्लूजन पे आते हैं कि इस बाइक को आपके पॉइंट ऑफ व्यू से किसे परचेज करना चाहिए।
देखिए अगर आप यंगस्टर हैं, आपकी एज है मतलब बीस इक्कीस पच्चीस तक भी है, तीस तक भी है, तो आप इसको आराम से ले सकते हैं, क्योंकि ये यंगस्टर्स को ही अपील या टारगेट करने के लिए बना है।
हाँ
वरना होंडा की शाइन वन भी आती हैं, वो ओल्ड एज टाइप की ओल्ड स्कूल है वो,
हाँ अरे उसका तो मैंने कल ही वीडियो डाला है भाई, मतलब एक लाख रुपए के नाम पे वो केवल इंजन और बाइक दे रहे हैं बस, उसमें कुछ फीचर नहीं मिलते।
बस वो बस इंजन रिलायबिलिटी है जो उसको दस साल ऊपर तक चला देता है, बाकी वो नॉर्मल है।
हाँ वो शाइन का नाम है, जैसे स्प्लेंडर का देख लीजिए।
शाइन का नाम है और वही जो होंडा की शाइन है और सालों से चलती आ रही है और उसका नाम है।
हाँ
तो इस पर अगर देखिए, अगर आपको एक सौ पच्चीस सी सी में लेनी है तो आपके पास खूब सारे ऑप्शंस हैं, पल्सर है, रेडर है, ग्लैमर एक्सटेक है और ये भी है। देखिए मेन होंडा का जो है मैंने लिया था उसका था इंजन की रिलायबिलिटी और इंजन की इसकी जो परफॉर्मेंस है या फिर उसका माइलेज होता है, उसकी जो रिलायबिलिटी होती है, उसके लिए मैंने उसको लिया था।
हाँ वो है,
और मतलब मैं उसको लेके कुछ गलत मुझे लग नहीं रहा है, क्योंकि फर्स्ट सर्विस नहीं हुई अब तक, मुझे माइलेज इस पर मिल रहा है और आदमी को वही चीज़ चाहिए।
मतलब भाई पैंसठ का माइलेज बहुत ज़्यादा होता है यार, अगर फर्स्ट सर्विस हो जाएगी।
बहुत
वैसे ये सारे हमें तो लगता है मिथ है, बट अगर फिर भी होता है, और कॉस्ट भी इसकी बहुत सही आती है, क्योंकि मैंने करवा रखी है पाँच सौ रुपये में सर्विस हो जाती है पहली, और पाँच सौ से सात सौ के बीच में दूसरी तीसरी सर्विस होती है, ये मैंने करवा रखी है अपनी।
कॉस्ट
तो तो मतलब कि अगर यंगस्टर है जो कॉलेज स्टूडेंट है, जो अभी पूरी तरह से घर पे डिपेंड है या जॉब भी कर रहे हैं लेकिन उनकी सैलरी वगैरह जो कम है, तो बेसिकली ये वो बाइक ले सकते हैं, उनको कोई दिक्कत नहीं होगी। इससे शॉर्ट राइड सिटी में तो आप यूज़ ही कर रहे हो, आपको तो टेन ऑन टेन स्कोर कर रही है, कोई दिक्कत नहीं।
मुझे
और लॉन्ग राइड पे मैंने भी चला रखा है, तो लॉन्ग राइड पे भी मैं मतलब अगर मैं अपना पर्सनल ओपिनियन दूँ तो आप अगर कम्यूट करते हो लॉन्ग राइड तीन सौ चार सौ किलोमीटर भी आप इससे ईजिली जा सकते हो।
आराम
हाँ, बस आपके साथ कोई ऐसा बंदा ना हो जिसके पास हैवी बाइक है, क्योंकि हैवी बाइक वालों के साथ क्या प्रॉब्लम आती है ना कि वो जो है फिर स्पीड नहीं मेंटेन कर पाते, वो सौ एक सौ दस चलते हैं और ये अस्सी से सत्तर के बीच में चलने वाली है एंड गुड इनफ कि मतलब अगर आप अस्सी की स्पीड पे चल रहे हो आपको पचास का भी माइलेज दे रही है तो बहुत सही है, क्योंकि हम लोग जो हाथी रख रखे हैं वो तो भाई सौ की स्पीड पे भी जो तीस का माइलेज देती है।
वही तो
मतलब अगर लॉन्ग राइड के भी शौकीन हो और डेली यूज़ कम्यूटर सेगमेंट में भी जाना चाहते हो तो ये सर्वगुण संपन्न है, साथ दे देगी, कहीं से भी कोई कमी नहीं लगेगी।
आपका साथ दे देगा।
और लुक में तो आप देख ही सकते हो, थ्री सिक्सटी लुक दे देता हूँ। बाइक बहुत ही अच्छी है, बहुत ही मस्कुलर है, कोई दिक्कत नहीं है, कहीं से भी आपको कोई कमी नहीं लगेगी इस बाइक को देख के, हर चीज़ मिल जाती है। बस हाँ, लॉन्ग राइड पे आपको थोड़े बहुत मॉडिफिकेशन कराने पड़ेंगे अगर आप लॉन्ग राइड करते हो, जैसे लाइट हो गई और मोबाइल होल्डर हो गया, ये सारी चीज़ें आपको करानी पड़ेंगी। तो सो बॉयज़, इस बाइक के ओनरशिप से रिलेटेड हमने और हर्ष भाई ने हमारे सारी जानकारी आपको दे दी है, बट अगर फिर भी कुछ रहेगा तो आप कमेंट बॉक्स में रिप्लाई कर सकते हो या फिर इंस्टाग्राम में मुझे फॉलो करके जो है मुझे डी एम कर सकते हो। इंस्टाग्राम का हैंडल आपको डिस्प्ले पे आ रहा होगा। एंड होप करते हैं आपको ये वाला ब्लॉग पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि तुम्हारा भाई ऐसे ही बढ़िया बढ़िया सी वीडियोस लेके आता रहता है। और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना ताकि नोटिफिकेशन भी मिल जाए। तो मिलते हैं ऐसी किसी बढ़िया से नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care, ride hard ride safe.
Subscribe करें भैया को, अच्छे अच्छे वीडियो लाते हैं बाइक के।
और भाई भी हमारा पहला सब्सक्राइबर जिसके साथ हमने वीडियो बनाई है, तो ये थोड़ा सा स्पेशल वीडियो है, तो इस पर भर भर के प्यार दिखाना, मतलब बहुत ही ज़्यादा मज़ा आया भाई के साथ शूट करके और पूरा सपोर्ट किया भाई ने। मैंने मैंने एक बार मैसेज किया, कल या परसों मैंने मैसेज किया तो भाई ने कहा संडे को फ्री है, और संडे पे जो है हम लोग मिले और शूट कर लिया। एंड अगर आप लोग भी आसपास से हो और वीडियो देख रहे हो और आपको भी चाहिए कि आप हमारे चैनल पर फीचर्स होते हो या अपना ओनरशिप रिव्यू हमारे साथ शेयर करना चाहते हो, तो आप डेफिनेटली मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करो और वहाँ पर कॉन्टैक्ट करो, हम आपका भी जो वीडियो है वो बना के अपने चैनल पर अपडेट करेंगे। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।